Question number one, ए अकेला एक कार्य को बारह दिन में पूरा कर सकता है, बी अकेला उसी कार्य को छः दिन में कर सकता है, दोनों मिलकर उसी काम को कितने दिन में पूरा करेंगे? क्वेश्चन में दिया है ए अकेला जब किसी काम को करता है तो बारह दिन का समय लेता है और बी अकेला उसी काम को छः दिन में कर लेता है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि यहाँ से इनका टोटल वर्क निकाल लेते हैं। टोटल वर्क निकालने के लिए हम बारह और छः का एलसीएम लेंगे। बारह और छः का एलसीएम लेंगे तो बारह ही आएगा। ये हो जाएगा आपका टोटल वर्क। यहाँ से निकालेंगे हम इनकी वर्क एफिशिएंसी यानी काम करने की क्षमता। तो ट्वेल्व का डिवाइड ट्वेल्व में देंगे तो वन टाइम्स आएगा, सिक्स का डिवाइड ट्वेल्व में देंगे तो टू टाइम्स चला जाएगा। ये हो गई इनकी काम करने की क्षमता। हमसे कहा है दोनों मिलकर इस काम को कितने दिन में समाप्त करेंगे, तो दोनों की वर्क एफिशिएंसी को ऐड कर लीजिए, कितनी हो जाएगी थ्री। आपसे क्या पूछा कितने दिनों में, डे पूछ रहा है, तो डे बराबर होता है टोटल वर्क में अगर हम वर्क एफिशिएंसी का डिवाइड दे देंगे तो हमारे पास डे निकले आते हैं। तो देखिए टोटल वर्क कितना हमारा ट्वेल्व है, तो ट्वेल्व को रखिए ऊपर, दोनों की वर्क एफिशिएंसी कितनी है थ्री, थ्री का इसमें डिवाइड दे दीजिए, तीन चौक बारह, यानी कि दोनों मिलकर इस काम को चार दिन में समाप्त कर लेंगे। ये हो जाएगा आपका इस क्वेश्चन का आंसर, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही है। Question number two, Ganesh, Ram और सोहन मिलकर किसी काम को सोलह दिन में पूरा कर सकते हैं। यदि गणेश और राम मिलकर उसी काम को चौबीस दिन में पूरा कर सकते हैं तो सोहन अकेले उस काम को कितने दिन में पूरा करेगा? क्वेश्चन में दिया आपको गणेश, राम और सोहन ये तीनों मिलकर किसी काम को सोलह दिन में पूरा करते हैं। यदि गणेश और राम मिलकर उस काम को चौबीस दिन में पूरा कर लेते हैं, यानी कि गणेश और राम काम करते हैं तो उसी काम को ये चौबीस दिन में पूरा कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ से टोटल वर्क निकालते हैं। तो टोटल वर्क कैसे निकालेंगे, इनका एलसीएम ले लीजिए सोलह और चौबीस का कितना आ जाएगा, अड़तालीस आ जाएगा। ये हो जाएगा आपका टोटल वर्क। यहाँ से इनकी वर्क एफिशिएंसी निकल आएगी, सोलह का भाग दीजिए अड़तालीस में कितने टाइम्स आएगा, थ्री टाइम्स आएगा। चौबीस का भाग दीजिए अड़तालीस में कितने टाइम्स आएगा, टू टाइम्स आएगा। तो ये इनकी ये वर्क एफिशिएंसी हो गई। गणेश, राम और सोहन की वर्क एफिशिएंसी कितनी है, तीन। इन तीनों की वर्क एफिशिएंसी है तीन, जबकि गणेश और राम की वर्क एफिशिएंसी कितनी है, टू। तो देखिए गणेश और राम की वर्क एफिशिएंसी कितनी है, टू, और श्याम की कितनी बचेगी, एक बचेगी, क्योंकि तीनों की कितनी है, तीन, गणेश और राम की है दो, तो श्याम की कितनी हो जाएगी, सिर्फ एक हो जाएगी वर्क एफिशिएंसी। तो हमसे पूछा कि सोहन अकेले उस काम को कितने दिन में पूरा कर लेगा, तो टोटल वर्क कितना हमारा अड़तालीस, और सोहन की वर्क एफिशिएंसी कितनी है, एक, एक का इसमें डिवाइड देंगे तो अड़तालीस टाइम्स ही जाएगा, तो यानी कि सोहन अकेले इस काम को अड़तालीस डे में समाप्त करेगा। ये हो जाएगा आपका इस क्वेश्चन का आंसर, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही है।
क्वेश्चन नंबर थ्री, ए और बी मिलकर किसी काम को छत्तीस दिन में पूरा कर सकते हैं। बी और सी मिलकर उसी काम को चौबीस दिन में पूरा कर सकते हैं। ए और सी मिलकर उसी काम को अठारह दिन में पूरा कर सकते हैं। तीनों मिलकर काम करें तो उसे करने में कितना दिन लेंगे? क्वेश्चन में दिया है ए और बी मिलकर किसी काम को करते हैं तो छत्तीस दिन का समय लेते हैं। बी और सी मिलकर किसी काम को करते हैं तो चौबीस दिन का समय लेते हैं। और ए प्लस सी मिलकर किसी काम को करते हैं तो अठारह दिन का समय लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले यहाँ से टोटल वर्क निकालते हैं। तो टोटल वर्क कैसे निकालेंगे, इनका एलसीएम ले लीजिए। छत्तीस, चौबीस और अठारह का जो एलसीएम होता है वो होता है सेवेंटी टू, यानी कि बहत्तर। ये हो गया आपका टोटल वर्क। छत्तीस का इसमें डिवाइड दीजिए, कितनी टाइम जाएगा, टू टाइम्स जाएगा, यानी कि इनकी काम करने की क्षमता दो हो जाएगी। चौबीस का देंगे तो थ्री टाइम्स आएगा और अठारह का देंगे तो टू फोर टाइम्स चला जाएगा। ठीक है, तो ए प्लस बी की काम करने की क्षमता दो, बी प्लस सी की तीन और ए प्लस सी की हो गई चार। तो सबसे पहले इनकी यूनिट को ऐड कर लीजिए, तीनों की यूनिट कितनी हो जाएगी, नाइन। अब देखिए क्वेश्चन में हमको आगे क्या दिया है, क्वेश्चन में हमको आगे दिया है कि तीनों मिलकर इस काम को कितने दिन में पूरा करेंगे, यानी A plus B plus C इस काम को कितने दिन में पूरा कर लेंगे। लेकिन यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दो ए हैं, दो बी हैं और दो सी हैं, यानी कि ये दो दो हैं, इनकी यूनिट दे रखी है आपको नौ। तो हम क्या करते हैं, प्रत्येक में दो कॉमन ले लेंगे तो हमारे पास बचेगा A plus B plus C. इन तीनों की यूनिट कितनी है हमारी, नौ, नाइन है। ठीक है, अगर हम टू का यहाँ पे डिवाइड दे रहे हैं, यानी कि इसका हाफ कर दें तो A plus B plus C की हो जाएगी, यानी कि इसमें हाफ कर दे रहे हैं तो इन तीनों की यूनिट कितनी हो जाएगी, A plus B plus C की नाइन बाई टू। तो टोटल वर्क में इसका डिवाइड दीजिए, टोटल वर्क कितना है सेवेंटी टू, सेवेंटी टू में डिवाइड दीजिए नाइन बाई टू का, वही आपका आंसर है। नौ से इसको काटेंगे एट टाइम्स कटेगा, एट का इसमें मल्टीप्लाई करा दीजिए, आठ दूनी सोलह, यानी कि ये इस काम को सोलह दिन में समाप्त कर लेंगे। ये हो जाएगा आपका इस क्वेश्चन का आंसर, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही है। Question number four, P Q तथा आर मिलकर किसी काम को चालीस दिन में पूरा कर सकते हैं। पी तथा क्यू मिलकर उसी काम को नब्बे दिन में पूरा कर सकते हैं। आर अकेला उसी काम को कितने दिन में पूरा कर सकता है? क्वेश्चन में दिया है P plus Q plus R, ये तीनों मिलकर किसी काम को चालीस दिन में पूरा कर सकते हैं। पी तथा क्यू मिलकर उसी काम को नब्बे दिन में पूरा कर सकते हैं। पी प्लस क्यू मिलकर उसी काम को नब्बे दिन में पूरा कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ से टोटल वर्क निकालते हैं। तो टोटल वर्क कैसे निकालेंगे, इन दोनों का एलसीएम ले लीजिए, चालीस और नब्बे का कितना आ जाएगा तीन सौ साठ। ये हो जाएगा आपका टोटल वर्क। यहाँ से इनकी वर्क एफिशिएंसी निकालते हैं, चालीस का भाग लगा दीजिए तीन सौ साठ में तो कितनी टाइम चलाएगा, नाइन टाइम चलाएगा, नौ चौक छत्तीस, नौ नब्बे का भाग लगा दीजिए तो चार टाइम चला जाएगा, यानी कि P plus Q plus R की वर्क एफिशिएंसी हो गई नाइन और P plus Q की हो गई फोर।
P plus Q plus R की वर्क एफिशिएंसी कितनी है, नाइन है, जबकि P plus Q की वर्क एफिशिएंसी कितनी है, फोर, यानी कि इन दोनों की वर्क एफिशिएंसी कितनी है, फोर, काम करने की क्षमता इनकी है चार। तो आर की कितनी हो जाएगी, तीनों की नौ है और P plus Q की चार है, तो आर की कितनी बचेगी, पाँच बचेगी, तभी तो पाँच और चार नौ हो जाएगा। ठीक है, P plus Q की कितनी है, फोर, तीनों की नौ है, तो आर की कितनी निकले आएगी, पाँच निकले आएगी, तभी तो पाँच और चार नौ हो जाएगा। ठीक है, हमसे बोला है कि आर अकेला इस काम को कितने दिन में पूरा कर लेगा, तो टोटल वर्क में तीन सौ साठ है, आर की वर्क एफिशिएंसी कितनी है, पाँच का भाग लगा दीजिए, पाँच सत्ते पैंतीस और पाँच दूनी दस, यानी कि आर अकेला इसी काम को बहत्तर दिन में समाप्त करेगा। ये हो जाएगा आपका इस क्वेश्चन का आंसर, यानी कि ऑप्शंस नंबर बी आपका बिल्कुल सही है। Question number five, A B से चालीस परसेंट अधिक कार्यकुशल है, यदि बी अकेला एक कार्य को बयालीस दिन में कर सकता है तो ए अकेला इस काम को कितने दिन में पूरा करेगा। देखिए ए और बी दे रखे हैं आपको, क्वेश्चन में कहा है जो ए है बी से चालीस परसेंट अधिक कार्यकुशल है, यानी कि अगर बी के काम करने की क्षमता सौ है तो ए की कितनी हो जाएगी, एक सौ चालीस हो जाएगी, क्योंकि चालीस परसेंट अधिक है किसकी, ए की, बी से। ठीक है, तो यहाँ से सबसे पहले इनकी यूनिट निकाल लेते हैं। तो देखिए इसमें बीस का डिवाइड चला जाएगा साठ टाइम्स और इसमें बीस का चला जाएगा फाइव टाइम्स। ये इनकी वर्क एफिशिएंसी यानी काम करने की क्षमता है। ठीक है, अगर देखिए वर्क एफिशिएंसी में हम डे का मल्टीप्लाई कराते हैं तो हमें टोटल वर्क फाइंड होता है। अगर हम डे निकालते हैं तो टोटल वर्क में हम क्या करते हैं, वर्क एफिशिएंसी का डिवाइड लगाते हैं। तो क्वेश्चन में हमको देखिए दे रखा है कि बी अकेला उसी काम को बयालीस दिन में पूरा कर लेता है, यानी कि जो बी है ना उसी काम को बयालीस दिन में पूरा कर लेता है। ये वर्क एफिशिएंसी है। वर्क एफिशिएंसी में अगर हम डे का मल्टीप्लाई करा देंगे, यानी कि बयालीस दिन का मल्टीप्लाई करा देंगे तो टोटल वर्क आ जाएगा। तो बयालीस का अगर पाँच में मल्टीप्लाई कराते हैं तो दो सौ दस हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा आपका टोटल वर्क हो जाएगा। अब आपसे क्वेश्चन में आगे का है तो ए अकेला इस काम को कितने दिनों में पूरा कर लेगा, यानी कि आपसे एक ही पूछी है, तो एक ही काम करने की क्षमता कितनी है, सात, टोटल वर्क कितना है आपका दो सौ दस। तो मैंने बताया कि डे निकालने के लिए हम क्या करते हैं, टोटल वर्क में वर्क एफिशिएंसी का डिवाइड लगा देते हैं, यानी कि दो सौ दस में हम एक ही वर्क एफिशिएंसी का डिवाइड लगा देंगे, यानी सात का, सात या इक्कीस, यानी कि ए अकेला उसी काम को तीस दिन में समाप्त कर लेगा। ये हो जाएगा आपका इस क्वेश्चन का आंसर, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही है। Question number six, A B से दो गुना तेज काम करता है, बी अकेले एक काम को अठारह दिन में कर सकता है, तो दोनों मिलकर उस काम को कितने दिन में पूरा कर सकते हैं। क्वेश्चन में दिया है ए और बी हैं, तो जो ए की क्षमता है बी से दो गुना तेज है, यानी कि बी की अगर एक है तो ए की कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी। हमसे कहा है बी अकेले उस काम को अठारह दिन में पूरा कर लेता है। अभी मैंने आपको पिछले क्वेश्चन में बताया था कि वर्क एफिशिएंसी का अगर हम डे में मल्टीप्लाई कराते हैं तो टोटल वर्क आ जाता है। तो देखिए यहाँ पे वर्क एफिशिएंसी दे रखी है बी की एक है और वो कितने दिन में समाप्त कर लेता है, अठारह दिन में। अठारह का अगर मल्टीप्लाई कराते हैं तो टोटल वर्क आ जाएगा, यानी टोटल वर्क कितना हो जाएगा, अठारह। और आपसे कहा है कि दोनों मिलकर, दोनों की यूनिट कितनी है, तीन है, तो दोनों मिलकर इस काम को कितने दिन में पूरा करेंगे, तो हम क्या है टोटल वर्क में इस थ्री का डिवाइड दे देते हैं, तीन चिंग अठारह, यानी कि दोनों मिलकर इस काम को छः दिन में समाप्त कर देंगे। ये हो जाएगा आपका इस क्वेश्चन का आंसर, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर सेवन, सत्यम और शिवम किसी काम को क्रमशः दस दिनों में पंद्रह दिनों में कर सकते हैं। दोनों साथ मिलकर काम करना शुरू करते हैं। चार दिन बाद सत्यम काम छोड़ देता है, शेष काम को शिवम को पूरा करना है। पूरा कार्य कितने दिनों में समाप्त हो जाएगा? क्वेश्चन में दिया है सत्यम किसी काम को दस दिन में पूरा कर सकता है, जबकि शिवम उसी काम को पंद्रह दिन में पूरा कर सकता है। तो सबसे पहले यहाँ से टोटल वर्क निकालते हैं। तो टोटल वर्क निकालेंगे कैसे, इन दोनों का एलसीएम ले लीजिए, कितना हो जाएगा तीस। ये हो जाएगा आपका टोटल वर्क। अब यहाँ से इनकी वर्क एफिशिएंसी निकाल लें, दस का डिवाइड देंगे तीस में तो थ्री टाइम्स आएगा, पंद्रह का देंगे तो टू टाइम्स चला जाएगा, यानी कि सत्यम की वर्क एफिशिएंसी हो गई थ्री और शिवम की हो गई टू। अब क्वेश्चन को आगे पढ़ते हैं। चार दिन बाद सत्यम काम छोड़ देता है, यानी कि सत्यम जो है चार दिन तक काम करता है और फिर छोड़ देता है। तो इसके चार दिन का काम निकाल लीजिए, इसकी वर्क एफिशिएंसी में अगर डे का मल्टीप्लाई कराएंगे तो इसके चार दिन का काम आ जाएगा, चार तीन बारह, यानी कि जो सत्यम ने उसने कितना काम किया, बारह काम कर लिया था और बारह काम करके ये छोड़ के चला गया था। तो टोटल वर्क में से पहले बारह को घटा दीजिए, तो कितना बचा हमारे पास, अठारह काम बचा है। तो ये अठारह काम जो बचा था उसको कौन पूरा करेगा, जो बचा है, यानी कि कौन बचा है, शिवम। तो शिवम की यूनिट कितनी है, दो, तो दो का इसमें डिवाइड लगा दीजिए, अठारह में दो का डिवाइड लगा दीजिए, दो नाम अठारह, यानी कि जो शिवम है उसने इसको नौ दिन में समाप्त कर दिया। ये हो जाएगा आपका इस क्वेश्चन का आंसर, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर एट, ए किसी काम को अकेला दस दिन में कर सकता है, बी उसी काम को पंद्रह दिन में कर सकता है। वे एक साथ मिलकर काम करना शुरू करते हैं, परंतु बी काम आरंभ होने के दो दिन बाद काम छोड़ देता है। तो ए शेष कार्य को अकेला पूरा करता है, कार्य पूरा होने में कितने दिन का समय लगेगा? क्वेश्चन में दिया है ए अकेला किसी काम को दस दिन में पूरा करता है, जबकि बी पंद्रह दिन में पूरा करता है। तो सबसे पहले यहाँ से टोटल वर्क निकालते हैं। टोटल वर्क कैसे निकालेंगे, इन दोनों का एलसीएम ले लीजिए, कितना हो जाएगा तीस।
ये हो गया आपका टोटल वर्क। यहाँ से इनकी वर्क एफिशिएंसी निकालते हैं, यानी काम करने की क्षमता। दस का डिवाइड देंगे तीस में तो कितनी टाइम्स आएगा, थ्री टाइम्स। पंद्रह का देंगे तो टू टाइम्स चला जाएगा, यानी कि ए के काम करने की क्षमता हो गई तीन, बी की हो गई दो। क्वेश्चन में आपसे आगे का है, बी कार्य आरंभ होने के दो दिन बाद काम छोड़ देता है, यानी कि बी ने काम छोड़ दिया है, यानी कि बी ने दो दिन काम किया फिर काम छोड़ दिया है। तो वर्क एफिशिएंसी का अगर हम डे में मल्टीप्लाई कराते हैं तो हमारा वर्क आ जाता है, यानी कि इसका दो दिन का काम निकाल लेते हैं बी का। बी ने दो दिन काम कितना किया होगा, तो बी ने दो दिन चार काम किया होगा, तो चार काम टोटल वर्क में से घटा देते हैं तो कितना बचा, छब्बीस काम बचा। तो छब्बीस काम को कौन पूरा करेगा, ए पूरा करेगा, क्योंकि ए बचा है तो ए की वर्क एफिशिएंसी कितनी है, तीन, तो छब्बीस का तीन में डिवाइड दे दीजिए, यही आपका आंसर हो जाएगा, यानी कि छब्बीस बटे तीन दिन में इस काम को समाप्त करेगा। ये हो जाएगा आपका इस क्वेश्चन का आंसर, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही है। Question number nine, A, B और सी अकेले अकेले एक काम को चौबीस, सोलह और बत्तीस दिन में पूरा कर सकते हैं। यदि ए और सी काम शुरू करते हैं और छः दिनों तक कार्य करके छोड़ देते हैं तो शेष काम को पूरा करने के लिए बी को कितने दिन का समय लगेगा। क्वेश्चन में दिया है कि ए अकेला किसी काम को चौबीस दिन में पूरा कर सकता है, जबकि बी अकेला उसी काम को सोलह दिन में पूरा कर सकता है और सी अकेला उसी काम को बत्तीस दिन में पूरा कर सकता है। तो सबसे पहले यहाँ से टोटल वर्क निकालते हैं। टोटल वर्क कैसे निकालेंगे, इनका एलसीएम ले लीजिए, तीनों का कितना जाएगा, नाइन्टी सिक्स हो जाएगा तीनों का एलसीएम। ये हो जाएगा आपका टोटल वर्क। ठीक है, चौबीस का इसमें डिवाइड दीजिए, कितनी टाइम चला जाएगा, चार टाइम चला जाएगा। सोलह का देंगे तो छः टाइम चला जाएगा, बत्तीस का देंगे तो थ्री टाइम चला जाएगा। तो ए की वर्क एफिशिएंसी हो गई फोर, बी की हो गई सिक्स और सी की हो गई थ्री। अब क्वेश्चन में हमसे आगे कहा है, यदि ए और सी काम शुरू करते हैं और छः दिन तक करके छोड़ देते हैं, यानी कि सबसे पहले ए ने और सी ने काम शुरू किया है और छः दिन तक किया और काम को छोड़ दिया है, तो इन दोनों की यूनिट को ऐड कर लीजिए पहले, चार और तीन सात, यानी कि इन्होंने कितना काम किया सात, और कितने दिन तक किया छः दिन तक किया है। वर्क एफिशिएंसी का अगर हम डे में मल्टीप्लाई कराते हैं तो हमारे पास वर्क आ जाता है, तो इसमें सिक्स का मल्टीप्लाई कराएंगे तो कितना हो जाएगा सात छः बयालीस, यानी कि ये दोनों ने छः दिन तक कितना काम कर लिया है, बयालीस काम कर लिया है। तो टोटल वर्क में से इसको घटा दीजिए, टोटल में से इसको घटाएंगे यानी छियानवे में से हम बयालीस को घटाएंगे तो कितना बचेगा हमारे पास, चौवन काम बचेगा। तो चौवन काम को किसने पूरा किया होगा, बी ने। तो हमसे पूछा कि बी अकेला इस काम को कितने दिन में पूरा कर लेगा, काम रहेगा हमारे पास चौवन, बी की वर्क एफिशिएंसी कितनी है सिक्स, तो चौवन में सिक्स का डिवाइड लगा दीजिए, छः नाम चौवन, यानी कि बी ने इस पर अकेले कितने दिन काम किया होगा, नौ दिन। ये हो जाएगा आपका इस क्वेश्चन का आंसर, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही है।
क्वेश्चन नंबर टेन, पी एक कार्य को पंद्रह दिन में, क्यू चौबीस दिन में पूरा कर सकता है। उन्होंने एक साथ मिलकर कार्य करना आरंभ किया, परंतु क्यू कार्य पूरा होने से दो दिन पहले काम छोड़कर चला गया। कार्य को पूरा होने में कितने दिन का समय लगेगा? क्वेश्चन में दिया है जो पी है किसी काम को पंद्रह दिन में पूरा करता है और क्यू उसी काम को चौबीस दिन में पूरा कर लेता है। तो सबसे पहले यहाँ से टोटल वर्क निकालते हैं। तो टोटल वर्क कैसे निकालेंगे, इनका एलसीएम ले लीजिए पंद्रह और चौबीस का कितना होता है एक सौ बीस। ये हो जाएगा आपका टोटल वर्क। पंद्रह का भाग देंगे एक सौ बीस में तो एट टाइम्स जाएगा, चौबीस का देंगे तो कितने टाइम चला जाएगा, फाइव टाइम्स चला जाएगा। यानी कि पी की वर्क एफिशिएंसी हो गई आठ और क्यू की हो गई पाँच। आगे आपको दिया है परंतु क्यू काम पूरा होने से दो दिन पहले छोड़कर चला जाता है, यानी कि मान के चलिए कोई तीस दिन का काम था तो तीस दिन में ये अट्ठाईस दिन तक तो क्यू ने काम कर लिया है, अट्ठाईस दिन तक का काम कर गया है, सिर्फ दो दिन का काम छोड़ गया है। यानी यहाँ पे क्या लिखा हुआ है पहले, और पिछले क्वेश्चन में आपने पढ़ा था बाद में, यानी कि सिर्फ वहां पे दो दिन काम किया था, यहाँ पे क्या है सिर्फ दो दिन का काम छोड़कर गया है। ठीक है, कौन, क्यू। तो क्यू सिर्फ दो दिन का काम छोड़ गया तो कितना छोड़ गया है, इसमें दो का मल्टीप्लाई करा दीजिए, यानी कि सिर्फ दस काम छोड़ गया है, बाकी का पूरा काम करके गया था। तो इस दस काम को क्या कीजिए, इसमें ऐड कर दीजिए टोटल वर्क में, तो टोटल काम कितना हो जाएगा एक सौ तीस। अब क्या करना है आपको, इन दोनों की यूनिट को ऐड कर लेना, क्योंकि एंड तक उसने क्यू ने काम किया है पी के साथ, सिर्फ एंड के दो दिन का काम छोड़ गया था तो हमने उसमें ऐड कर दिया, यानी कि एंड तक दोनों ने साथ में काम किया है, तो दोनों की यूनिट कितनी हो जाएगी आठ और पाँच तेरह। तो तेरह का इसमें डिवाइड लगा दीजिए एक सौ तीस में, तो तेरह ढाई एक सौ तीस, यानी कि ये काम पूरा होने में कितने दिन का समय लगेगा, दस दिन का। ये हो जाएगा आपका इस क्वेश्चन का आंसर, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही है। Question number eleven, A B C किसी काम को क्रमशः दस, पंद्रह और बीस दिन में पूरा कर सकते हैं। तीनों मिलकर एक साथ काम करना आरंभ किया, परंतु दो दिन बाद ए ने और तीन दिन बाद बी ने काम छोड़ दिया। शेष काम सी अकेले कितने दिन में पूरा करेगा? क्वेश्चन में दिया है कि ए अकेले किसी काम को दस दिन में, बी अकेले उसी काम को पंद्रह दिन में और सी अकेले उसी काम को बीस दिन में पूरा कर लेता है। सबसे पहले यहाँ से टोटल वर्क निकालते हैं और वर्क एफिशिएंसी निकालते हैं। तो टोटल वर्क निकालने के लिए इन तीनों का एलसीएम ले लीजिए, कितना हो जाएगा साठ। ये हो गया आपका टोटल वर्क। अब इनकी क्षमता निकालते हैं काम करने की। दस का डिवाइड देंगे तो छः टाइम्स आएगा, पंद्रह का देंगे तो चार टाइम्स आएगा और बीस का डिवाइड साठ में देंगे तो थ्री टाइम्स चला जाएगा। तो ए के काम करने की क्षमता छः, बी की चार और सी की तीन हो गई।
इन्होंने एक साथ मिलकर काम करना स्टार्ट किया, परंतु दो दिन बाद ए ने और तीन दिन बाद बी ने काम छोड़ दिया। यानी कि दो दिन बाद तो ए ने काम छोड़ा है और तीन दिन बाद बी ने काम छोड़ा है। तो देखिए सबसे पहले दो दिन बाद ए ने काम छोड़ा है ना, तो यानी कि तीनों ने दो दिन तक तो एक साथ काम किया होगा, यानी कि कितना काम किया होगा, छः और चार दस और तीन तेरह, यानी कि तेरह काम, तेरह यूनिट तो काम किया है। कितने दिन तक किया है, दो दिन तक किया है। तो दो दिन का इनका काम निकाल लेते हैं, पहले इन दो दिन तक इन्होंने कितना काम किया, तो दो का इसमें मल्टीप्लाई कराएंगे तो कितना हो जाएगा, छब्बीस काम कर लिया इन तीनों ने दो दिन तक मिलकर। अब ए काम छोड़कर चला गया तो ए पे क्रॉस मार देते हैं। हमसे आगे कहा कि तीन दिन बाद बी ने काम छोड़ दिया, तो देखिए दो दिन तक तो इन तीनों ने काम कर लिया था, अब बी ने काम छोड़ दिया तीन दिन बाद, यानी कि सिर्फ इसका कितना दिन का काम रह गया, एक दिन का, क्योंकि दो दिन तो ये कर चुका है ऑलरेडी। अब एक दिन का काम इसने किसके साथ किया होगा, सी के साथ किया होगा। तो कितना काम कर रहे हैं, देखो चार और तीन सात हो गई इनकी यूनिट दोनों की, तो कितना काम किया होगा, सिर्फ एक दिन किया होगा, तो कितना काम कर गया होगा ये, सात काम कर गया होगा। ठीक है, अब इन दोनों को ऐड कर लीजिए, छब्बीस और सात होता है आपका तैंतीस। अब ये दोनों काम छोड़कर चले गए, ठीक है, ए भी चला गया और बी भी चला गया, यानी कि इन्होंने दो दिन ए ने और बी ने यानी कितना काम कर लिया, सी के साथ मिलकर तैंतीस काम कर लिया है। तैंतीस काम को इसमें से घटा दीजिए टोटल वर्क में से, आपके पास जो काम बचेगा कितना बचेगा, सत्ताईस काम बचेगा। अब आपके पास कौन रह गया, सिर्फ सी रह गया है, तो शेष काम को कौन पूरा करेगा, सी। सी की यूनिट कितनी है आपकी, थ्री, थ्री का इसमें डिवाइड लगा दीजिए, तीन नाम सत्ताईस, तो सी ने अकेले इस पर कितने दिन काम किया होगा, नौ दिन। ये हो जाएगा आपका इस क्वेश्चन का आंसर, यानी कि ऑप्शंस नंबर ए आपका बिल्कुल सही है। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलिए, ताकि आपको इस प्रकार की न्यू वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिल सके। Thank you for watching me.